Hello everyone, welcome to Rajasthan Adda twenty four seven. तो भैया आपको मैंने कल एलगी का NCERT शो कराया था, आज मैं कराने वाली हूँ आपको fungi का, यानी कि thirty minutes, just only thirty minutes, तीस मिनट में fungi कंप्लीट। दो तीन नंबर, दो नंबर तो आपके पक्के ही हो जाएंगे। तीस मिनट में दो नंबर क्या कमी चाहिए भैया, और क्या चाहिए आप लोगों को। तो भाई मैं बता दूं आज आपकी सेल लगी हुई है, सेवनटीन परसेंट आप लोगों को ऑफ मिल रहा है सभी चीजों पे, महापैक पर, लाइव क्लास पे, टेस्ट पैक पे। कोड भूलना नहीं, कोड है Y four four three R, ठीक है। तो चलो ठीक है, ये कोड भूलना नहीं, ये लगा लेना, साथ में वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। इसी के साथ हम क्या करते हैं, मेरी जल परी सी बाजुओं को पहले ना एक बार फोल्ड कर लेते हैं, पता चले बायो वाली क्लास के जैसे हो रहा है, और फिर शुरू करेंगे हमारा fungi. और सबसे पहले चीज मैं बताऊंगी सभी बच्चों को कि कि आपका ये बाइलिंगुअल चलेगा, इंग्लिश भी है यहाँ पे और आपकी हिंदी भी है। तो ऐसे नहीं डरना कि सिर्फ और सिर्फ हिंदी है, सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश। आपको पता है ना मैडम सभी बच्चों से प्यार करती है, आगे इंग्लिश है, इधर हिंदी है, ठीक है, दोनों बकायदा बराबर बराबर आपके चलेंगे। गुड इवनिंग रूपा, सृष्टि आ गई हूं मैं बेटू। Okay Manish, good evening Manish. Khushi Lado, good afternoon बेटू। तो चलो ठीक है, पढ़ लेते हैं fungi के बारे में, कवक के बारे में। अगर मैं बात करूँ आपकी कवक की, सबको पता है कवक कैसी होती है भैया, आपकी परपोसी होती है, यानी खुद का खाना नहीं बनाती, दूसरों से खाना चुराती है एक्चुअली, ठीक है। अगर मैं बात करूं आपके कवक की, तो इसका आकार और इसका जो वासस्थान है वो बहुत भिन्न होते हैं। जैसे कि आपको ये नम रोटी पे मिल जाएंगे, सड़े हुए फूलों पे मिल जाएंगी। एग्जाम्पल के लिए आपके शतरक यानी कि मशरूम, कुकुरमुत्ता यानी कि टोडस्टूल, ठीक है। ये तो सबने देखा होगा ना कि भाई अरे कुछ दिनों के लिए सब्जी रख दी या कुछ खाने पीने का रख दिया, उसके ऊपर फफूंद आ जाती है। वो क्यों आ जाती है? क्योंकि ये परपोषी है ना, इसको खाना चाहिए। आप तो खा नहीं रहे तो ये तो खाएंगी ना। चलो उसके बाद आपको यहाँ से प्रश्न बनते हैं। अब यहाँ पे यहाँ पे प्रश्न क्या बनेंगे अभी बताती हूँ। यहाँ से प्रश्न ये बनेंगे कि आपके कहाँ कहाँ और होती है कि सरसों की पत्तियों पर स्थित सफेद धब्बे परजीवी fungi के कारण होते हैं। कौन सी होती है वो आपकी एल्ब्यूगो। कौन सी होती है आपकी वो एल्ब्यूगो fungi होती है, जिसकी वजह से आपके सरसों की पत्तियां जो है सफेद सफेद धब्बों से भर जाती है। फिर दूसरा कह रहा है कि कुछ एक कोशिकीय fungi जैसे ईस्ट का उपयोग रोटी तथा बियर बनाने में, ध्यान है फर्मेंटेशन, बियर अच्छी चीज भी है, बुरी बुरी चीज नहीं है, अच्छी चीज भी है, ठीक है। हाँ जी, अभी हमने शुरू किया है, ये हम डेली आएंगे, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं उदाहरण के लिए आपके गेहूं में कीट रोग होता है, जैसे कि पक्सीनिया हो गया। अब देखो ये मैं आपको बहुत बार एम सी क्यू में करा चुकी हूँ पक्सीनिया के बारे में, ठीक है। अच्छी चीज भी करता है, जैसे कि पेंसिलियम से आपकी क्या करता है वहां पे एंटीबायोटिक का निर्माण होता है, ठीक है। आपकी fungi विश्वव्यापी होती हैं, ये जल में भी होती हैं, हवा में भी होती हैं, मिट्टी में भी होती हैं, जंतुओं पे भी होती हैं, पौधों पे भी होती हैं। जनरली गर्म तथा नरम स्थलों पर ये आपकी सरलता से उग जाती हैं।
बहुत इजीली। बाप का घर समझ लेती है ये नरम और गर्म जगह को तो, ठीक है। तो भाई चलो ठीक है, यही तो रीजन है। आपने कभी सोचा है मतलब फ्रिज क्यों यूज करते हैं? इसीलिए यूज करते हैं ताकि बैक्टीरिया फंजाई आपके खाने को पोल्यूट ना करते। इंग्लिश वाले आ जाओ, इंग्लिश वालों के लिए भी किंगडम फंजाई, जिसको आप हिंदी में कवक कह रहे थे, यहाँ पे फंजाई हो जाएगा। कैसी होती है ये आपकी? हेटेरोट्रोफिक होती है, यानी खुद का खाना नहीं बनाती है। मॉर्फोलॉजी और इनका हैबिटेट बहुत डाइवर्स होता है, ठीक है। आपके एग्जाम्पल कॉमन हो जाते हैं, मशरूम हो जाते हैं, टोडस्टूल हो जाते हैं, ठीक है। आपके पैरासिटिक परजीवी परजीवी पैरासिटिक फंगी का एग्जाम्पल है व्हाइट स्पॉट, जो मस्टर्ड लीव्स पे होते हैं। जैसे कि आप ईस्ट का एग्जाम्पल ले सकते हैं, जो फर्मेंटेशन में काम आता है, जो ब्रेड और बियर में यूज किया जाता है। साथ में कुछ डिजीज भी कॉज होती हैं फंजाई से, जैसे कि आपके प्लांट और एनिमल में। अगर मैं गेहूं की बात करूं तो रस्ट कॉजिंग पक्सीनिया, ठीक है। अगर बात करूं मैं आपकी एंटीबायोटिक की, तो अच्छी चीज भी ये देती है, जैसे एंटीबायोटिक आपके पेनिसिलियम से आपको मिलती है, ठीक है। कॉस्मोपॉलिटन है, हर जगह ये पाई जाती है, air, water, soil and animal and plants पे, ठीक है। चलो ठीक है। साथ में आपका वार्म और ह्यूमिड एरिया में आपके ये उगना पसंद करती हैं। ये हो गया एक पेज डन, आगे चलते हैं। Okay okay Prashant, it's okay. अब हम आ गए हैं, अब हम इनको रोज पढ़ेंगे, आगे पढ़ लेते हैं। अब ये दिखती कैसी है, होती कैसी है? तो ये होती है फिलामेंटस, यानी कि आपकी तंतुमय, एक धागानुमा संरचना इनकी होती है, ठीक है। परंतु यहाँ पे एक अपवाद है, देखो हर कहीं ना कहीं ना एक ऐसी चीज मिल जाती है जो सबसे डिफरेंट हो, है ना। मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कि एक अपवाद मिलता ही मिलता है। यहाँ पे अपवाद है ईस्ट का। यहाँ पे फंजाई होती है तंतुमय, और तंतुमयी आपकी बहुकोशिकाएं होती है, ठीक है, बहुकोशिकीय होती है तंतु आपकी। परंतु आपका एक एग्जाम्पल है ईस्ट, जो कि आपका है अपवाद। क्यों? क्योंकि वो है एक कोशिकीय, यहाँ पे लिखा हुआ है ना, लेकिन ईस्ट जो एक कोशिकीय है इसका अपवाद है, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद ये कैसी होती है, एक लंबे धागे की तरह संरचना इनकी होती है, इसीलिए कवक को क्या कहते हैं, कवक तंतु कहते हैं। अब वो बहुत सारे कवक तंतु मिलके क्या बना लेते हैं, कवक जाल बना लेते हैं, जिसको आप क्या कह देते हो, माइसीलियम कह देते हो, ठीक है। अब जो कुछ कवक तंतु आपके होते हैं वो कैसे होते हैं, नालीकार होते हैं, सिलेंड्रिकल होते हैं, जिसके अंदर मल्टी न्यूक्लिएटेड यानी कि बहुकेंद्रित कोशिका द्रव्य भरा हुआ होता है। अब यहाँ का मतलब क्या है कि बहुकेंद्रित यानी एक से ज्यादा वहां पे केंद्रक आपके उपस्थित होंगे, ठीक है, एक ही कोशिका द्रव्य में, जिसको आप साइटोप्लाज्म कहते हो, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा है कि भाई जिन्हें सनकोशिकीय तंतु कहा जाता है। अगर आपसे पेपर में पूछ लिया जाए कि सनकोशिकीय तंतु क्या होता है, तो आप क्या कहोगे कि सनकोशिकीय तंतु वो होते हैं भैया जिनके अंदर बहुकोशिकीय बहुकेंद्रित बहुकेंद्रित प्रेजेंट होता है, यानी कि आपके बहुत सारे केंद्रक प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ये सभी याद कर लेंगे, इंपॉर्टेंट है। गुड इवनिंग दीपशिखा, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट है कि fungi की कोशिका भित्ति किस चीज से बनी हुई होती है आपकी? काइटिन तथा पॉलीसेकेराइड की। किस चीज से बनी हुई है? काइटिन और पॉलीसेकेराइड। इंपॉर्टेंट है, लिख लो, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद मैंने कहा कि मैंने नहीं, एनसीईआरटी ने कहा कि अधिकांश fungi परपोषित होती है। वो कहाँ कहाँ प्रेजेंट होती है? यार मैंने एक, एक बताई थी कि बड़ी गंदी सी fungi है, है ना, मतलब गोबर पे हो जाती है, उसके बारे में भी आ जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। ठीक है, कहाँ कहाँ होती है भाई ये? मृत ब्रश, ये सबस्ट्रेटम लिखना था यहाँ पे, हिंदी थोड़ी गलत लिख दी। मृत सबस्ट्रेटम से क्या लेती है ये आपकी? घुलनशील कार्बनिक पदार्थ। क्या अवशोषित करती है ये आपकी? घुलनशील कार्बनिक पदार्थ ये अवशोषित कर लेती है। कहां से? मृत सबस्ट्रेटम से, ठीक है। इसीलिए इनको मृतजीवी कहते हैं। क्या कहते हैं? मृतजीवी कहते हैं। जो fungi सजीव पौधे पर तथा जंतुओं पर निर्भर कहते हैं उनको परजीवी कहते हैं। अब सबको समझ आया डिफरेंस क्या है आपका परजीवी में और मृतजीवी में। मृतजीवी मरी हुई चीज के ऊपर डिपेंड करेगा, उधर से कैसी चीज निकालेगा? घुलनशील कार्बनिक पदार्थ निकालेगा। वहीं पे परजीवी जीवित लिविंग बींग्स पे, यानी कि प्लांट पर, एनिमल पर, जंतु और पादप दोनों के ऊपर डिपेंड करेगा, पर दोनों जीवित होंगे, ठीक है। गुड इवनिंग महिमा। आह चलो एनीवेज, वहीं पे मैंने आपको कल शैवाल के बारे में कराया था, तो मैंने लाइकन का नाम दिया था, यहाँ पे भी ले रही हूँ कि आपके शैवाल और लाइकन के साथ ये कैसे रहती हैं? सहजीवता से रहती हैं, ठीक है। आपस में मिलकर कैसे रहते हैं? सहजीवता से। वहीं पे मैंने आपको एक चीज और बताई थी, अगर एमसीक्यूज में ध्यान दिया हो, कवक मूल के बारे में, यानी माइकोराइजा के बारे में। माइकोराइजा में किसका एग्जाम्पल था वहां पे? पाइनस का था ना, कि पाइनस के साथ आपकी fungi रूट्स में रहती है। पाइनस जो पेड़ होता है उसकी रूट्स में रहेगी fungi, दोनों आपस में मिलके रहेंगे, उसको क्या कहते हैं हम? सहजीवता। उसको भी क्या कहते हैं? सहजीवता। और हिंदी में उसको क्या कहते हैं भाई? कवक मूल कहते हैं, इंग्लिश में माइकोराइजा कहते हैं, ठीक है। चलो ठीक है, आ जाते हैं इंग्लिश पे। भाई मैंने यही चीज कही है कि फिलामेंटस एक्सेप्शन किस चीज की है? ईस्ट की है, जो यूनिसेलुलर होती है। कैसी होती है? यूनिसेलुलर होती है। और fungi की बॉडी कैसी होती है? फिलामेंटस होती है नॉर्मली, ठीक है। अगर बॉडी की बात करूं तो बॉडी कैसी है इनकी? Long cylinder thread like structure, जिसको हम क्या कहते हैं? हाइफी। हिंदी में हमने उसको तंतु कहा, यहाँ पे हम कहेंगे हाइफी। अब जो बहुत सारी हाइफी मिलके क्या बना लेंगे, वही सेम वर्ड आ गया माइसीलियम, ठीक है। आपके कुछ हाइफी जो है, यानी कुछ तंतु जो है, उसके अंदर क्या होते हैं भैया आपके, उसके अंदर क्या होता है आपका? साइटोप्लाज्म होता है, सीधी सी बात है। परंतु साइटोप्लाज्म के साथ मल्टी न्यूक्लिएटेड साइटोप्लाज्म यहाँ लिखा है, यानी बहुकेंद्रित, एक से ज्यादा केंद्रक, ठीक है, न्यूक्लियस एक से ज्यादा, ठीक है। उसके बाद ये जो आपका ऐसा हो गया ना मल्टी न्यूक्लिएटेड साइटोप्लाज्म, इसको एक चीज कहा जाता है, इसको कहा जाता है कोइनियोसिस्टिक हाइफी। हिंदी में क्या कहा था इसको हमने? हिंदी में हमने कहा था कवक तंतु। कहाँ गया भाई ये? संकोश की, संकोश की बहुतंतु। इंग्लिश में हमने क्या कह दिया उसको? कोइनियोसिटिक हाइफी। और ये आपका इंपॉर्टेंट है, ये क्या है आपका? इंपॉर्टेंट है। लिख लेंगे इसको, एक लिख लेंगे भाई इसको। हाँ जी दीपशिखा, बहुत सही बताए हैं आप। Bhagirathi good evening, Mahima good evening. Okay, आगे चलते हैं। उसी के बाद मैंने क्या बताया भाई हिंदी वालों को कि भाई आपकी fungi की जो सेल वॉल है किससे बनी हुई है? काइटिन से बनी हुई है और पॉलीसेकेराइड से बनी हुई है, ठीक है। उसके बाद fungi जो है आपकी कैसी होती है? हेटेरोट्रॉपिक होती है। तो सोल्यूबल ऑर्गेनिक मैटर जो है ये निकाल लेती है कहां से? डेड सबस्ट्रेटम से, ठीक है। और इसी वजह से इसका नाम क्या रख दिया जाता है? सेप्रोफिट्स। क्या हो जाता है? सेप्रोफिट्स या सेप्रोफाइट्स, ठीक है। उसके बाद कुछ ऐसी भी होती हैं जो कि लिविंग प्लांट्स और एनिमल्स पर होती हैं, उनको हम कहते हैं पैरासाइट। क्या कहते हैं? पैरासाइट। कुछ ऐसे भी रहते हैं जो आस आस पड़ोस से बना के रखती हैं, ठीक है। जैसे कि वो आपके शैवाल के साथ यानी कि एल्गी के साथ रहती है तो हम कहते हैं सिम्बायटेंट। क्या कहते हैं? सिम्बायंट कहते हैं उसको, ठीक है। अगर एल्गी के साथ रहती है तो हम कहते हैं लाइकेन। अगर वो रूट्स ऑफ हायर प्लांट के साथ रहती है तो कहते हैं माइकोराइजा। यहाँ पे आपका हायर प्लांट का एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? वही से पाइनस, ठीक है। ओके, सभी बच्चे सेशन को लाइक कर देंगे साथ ही साथ, ठीक है। अगर आगे आऊं, देखो ये तो आपका हो गया क्या वो दिखती कैसी है। आप आपका क्वेश्चन कहां से आ सकता है? रिप्रोडक्शन से। यहां पढ़ लेते हैं। अगर मैं रिप्रोडक्शन की बात करूं तो आपका जो जनन है fungi में तीन तरह से हो सकता है। वही तीन तरह जो एल्गी में थे, कायिकीय, कायखंडन, विखंडन, मुकुलन विधि, ठीक है। ये तो आपके सारे कायिकीय हैं। क्या है? कायिकीय हैं। खंडन के बारे में आपको पता है, एक से दो चीज बन जाती है विखंडन खंडन से। मुकुलन विधि जिसको आप बडिंग बोलते हो, ठीक है। दूसरा आपका होता है अलैंगिक प्रजनन, और अलैंगिक प्रजनन में आपके बीजाणु बनते हैं। वहां पे उनको क्या कहा था आपने एल्गी में, उसको क्या कहा था? जूस्पोर। हिंदी इंग्लिश में जूस्पोर। यहाँ पे एक दूसरा वर्ड है उसको बोलते हैं कोनिडिया। क्या कहते हैं हम? कोनिडिया कहते हैं, ठीक है। तथा धानु धानी बीजाणु तथा चल बीजाणु द्वारा होता है। आप वहां पे ये वर्ड भी यूज कर सकते हैं, बट जनरली आप कोनिडिया कहते हो, ठीक है। उसके बाद लिखा है कि भाई लैंगिक कैसे होगा? कायिकीय हो गया, अलैंगिक हो गया। लैंगिक कैसे होता है आपका? निशिकतांड से, जिसको आप इंग्लिश में कहते हो ऊस्पोरा, एस्कस बीजाणु से तथा बेसिडियम बीजाणु से। चलो यहाँ पे इस चीज का फायदा है, मुझे हिंदी वाले ये नहीं कहेंगे मैडम हिंदी में लिख के बताओ, अरे हिंदी में ही लिखा है N C E R T में, ठीक है। हाँ, तो तीन तरह से आपका होता है, कैसे कैसे, निशितांड जिसको आप ऊस्पोरा कहते हो, एस्कस और आपका बेसिडियम, ठीक है। उसके बाद जो आपके बीजाणु होते हैं उनकी एक स्पष्ट संरचना होती है जिनके फलनकाय कहते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं हम, फलनकाय कहते हैं। अब यहाँ पे देख लो इंग्लिश वालों, मैंने क्या कहा है कि आपका रिप्रोडक्शन तीन तरीके से होता है, एक होता है वेजिटेटिव, एक होता है असेक्सुअल और तीसरा होता है आपका सेक्सुअल। तीसरा क्या होता है भैया आपका, सेक्सुअल होता है, ठीक है। अगर मैं बात करूं वेजिटेटिव की, तो वेजिटेटिव में क्या क्या होता है, फ्रेगमेंटेशन, फिजन, बडिंग। अब यहाँ पे जान लो आपका खंडन, फ्रेगमेंटेशन क्या होता है, एक चीज है अलग अलग टुकड़ों में टूट गई, बहुत सारे टुकड़ों में। अब एक छोटा सा टुकड़ा दोबारा से fungi बना देगा, दोबारा से कवक बना देगा। फिजन, एक चीज बराबर दो हिस्सों में हो जाएगी, वो आपका फिजन, सिर्फ दो हिस्सों में होगी, ठीक है। बडिंग मुकुलन विधि, मुकुलन विधि यानी कि तब तक अपनी मैच्योर नहीं हो जाता, वो उसके शरीर से ही चिपका रहेगा। हाँ जी महिमा, ये अब आपकी डेली हुआ करेगी, नो डाउट, ठीक है। तो भाई अगर असेक्सुअल की बात करूं तो असेक्सुअल में जो स्पोर बनते हैं उनको हम क्या कहते हैं भला, उनको हम कहते हैं कोनिडिया, स्पोरेंजियोस्पोर और आपका जूस्पोर, याद रहेगा सबको। अगर मैं असेक्सुअल की बात करूं तो असेक्सुअल क्या आपके फिर वही तीन टाइप जो यहाँ पे थे, ऊस्पोर, एस्कोस्पोर, बेसिडियो, ऊ एस्को बेसिडियो, ऊ एस्को बेसिडियो, याद रहेगा सबको, ठीक है। उसके बाद आपके बहुत सारे जो है स्पोर जो है बनते हैं जिसको आप क्या कहते हैं, फ्रूटिंग बॉडीज। क्या कहते हो, फ्रूटिंग बॉडीज। अब यहाँ पे लिखा हुआ है कि भाई the sexual cycle involve the following three step. अब ये तो बहुत सिंपल सी है, आपको पता चल जाएगा स्पोर कैसे बनते हैं। क्वेश्चन आता है सेक्सुअल पे, सेक्सुअल के बारे में पढ़ते हैं कैसे आपका रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है, जनन कैसे होता है। तो अगर मैं जनन की बात करूं तो लैंगिक जनन यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या क्या कितने स्टेप होते हैं आपके, तीन स्टेप होते हैं। पहला स्टेप होता है, ये है एक सेल, अरे ऐसे दिखाती हूँ, ये सेल है, एक ये सेल है। अब इनके साइटोप्लाज्म बनेंगे, मिलेंगे आपस में, साइटोप्लाज्म मिलेंगे। पहला स्टेप जिसको आप क्या कहते हो भाई, जिसको आप कहते हो ये प्लाज्मोगैमी, प्लाज्मोगैमी, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्या होगा, अब ये साइटोप्लाज्म बन गए, अब यहाँ पे जो है बीच में ये दो न्यूक्लियस है इनके, अब ये न्यूक्लियस आपस में फ्यूज कर जाएंगे, आपस में न्यूक्लियस फ्यूज फ्यूज कर गए। मान लो भी आपका ये ऐसा था, अलग अलग ऐसे करके, एक न्यूक्लियस ये, न्यूक्लियस ये, साइटोप्लाज्म, अब ये साइटोप्लाज्म मिल गया, अब ये न्यूक्लियस ऐसे के ऐसे, अब ये न्यूक्लियस मिल जाएंगे, उसके बाद ये जाइगोट बना लेंगे, मियोसिस हो जाएगा। तीन चीज क्या बताया मैंने, पहले साइटोप्लाज्म मिलेगा, ठीक है, उसके बाद न्यूक्लियस आपस में मिलेंगे दोनों के, ठीक है, फिर वो जो चीज बनी है ना वो मियोसिस करेगी और आगे स्पोर बनाएगी। तीसरा स्टेप, इस स्टेप में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंप्लीट। अब बताती हूँ हिंदी में, पहला कहा दो चल और अचल युग्मकों के प्रोटोप्लाज्म का संलयन होगा, इस क्रिया को हम क्या कहते हैं? प्लाज्मोगैमी। क्या कहेंगे? प्लाज्मोगैमी। प्लाज्मोगैमी हो गई। अब दूसरे पे आते हैं कि केंद्रकों का संलयन होगा, जिसको हम क्या कहेंगे? केंद्र संलयन। क्या कहेंगे? केंद्र संलयन हम कहेंगे। अब जो युग्मनज में मियोसिस के कारण अगुणित बीजाणु बना बनेगा। अब इस चीज का मतलब क्या है? इसने ये कहा है कि आपका एक एन था, एक एन इधर था, आपस में मिले, इनका साइटोप्लाज्म मिलके एन प्लस एन बन गया, बन का बन गया कि नहीं बन गया एन प्लस एन। अब ये क्या हो जाएगा? N plus N two N. अब टू एन तो अलग ही प्रजाति हो गई है इनसे, तो ये करेगा मियोसिस, और मियोसिस करके ये चार, एक दो तीन चार, एन वाले, एन वाले और एन वाले क्या बना देगा? स्पोर बना देगा भैया। क्या बना देगा? स्पोर बना देगा। सबको ध्यान है, पहले आपका क्या हुआ भाई, यहाँ पे क्या हुआ? प्लाज्मोगैमी, फिर आपका कैरियोगैमी, कैरियोगैमी के बाद मियोसिस, फिर आपके स्पोर बन जाते हैं। इस तीन स्टेप में पूरा का पूरा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपका कंप्लीट हो जाता है। चलो देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है ये आपका, ठीक है। इसमें लिखा हुआ है कि लैंगिक जनन में संयोजन संगम के दौरान संगम के दौरान दो अगुणित कवक तंतु आपस में पास पास आते हैं, संलयित होते हैं। कुछ fungi में दो अगुणित कोशिकाओं में संलयन के तुरंत बाद एक द्विगुणित टू एन कोशिका बन जाती है। यद्यपि अन्य fungi के एक मध्यवर्ती द्विकेंद्रिक अवस्था एन प्लस एन अर्थात एक कोशिका में दो केंद्र बन जाते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं? केंद्रक युग्म। क्या कहते हैं? केंद्रक युग्म। ये मैंने जो लिखा है ये है केंद्र युग्म, ठीक है। ये कुछ देर के लिए रहता है, ठीक है। तथा इस अवस्था को fungus की द्विकेंद्रक प्रावस्था कहते हैं। क्या कहते हैं? यहाँ पे दो केंद्र हैं तो क्या कह देंगे? द्विकेंद्र अवस्था। क्या कह देंगे? द्विकेंद्र अवस्था। बाद में केंद्रक केंद्रक संलयन हो जाते हैं, कोशिका द्विगुणित बन जाती है। कैसे हो जाती है? कोशिका द्विगुणित हो जाती है, ठीक है। fungi फलन काय बनाती है जिसमें न्यूनीकरण विभाजन होता है, जिसके कारण अगुणित बीजाणु बनते हैं। यानी पहले यहाँ पे कैसी थी कोशिका आपकी? द्विगुणित, बाद में क्या हुआ? न्यूनीकरण विभाजन। न्यूनीकरण विभाजन अर्थात की अर्धसूत्री विभाजन, आधा नंबर हो गया क्रोमोसोम का, और उससे क्या बन गया आपके? अगुणित बीजाणु बन गए भाई। उससे क्या बन गए आपके? अगुणित बीजाणु बन गए। यही चीज तो मैंने कहा है, यही चीज तो मैंने कहा है, ठीक है। चलो, कवक के जाल की आकार की बीजाणु बनने और फलन काय बनने की विधि जगत को विभिन्न वर्गों में विभक्त करने का आधार बनाते हैं। यानी कि अब ये कह रहा है कि हम आगे चार भाग करने वाले हैं इसके, ठीक है। और वो भाग किसके ऊपर आधारित हैं आपके, कि उनके अंदर उनका दिखते कैसे हैं।
बीज कैसे बनते हैं और वो बीज दिखते कैसे हैं, फलन काय, उनका दिखना कैसा है, ठीक है। आगे वाले इंग्लिश वालों तुम्हारे लिए है, अभी इंग्लिश वालों तैयार हो जाओ। मैंने कहा तीन स्टेप के अंदर आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंप्लीट हो जाएगा। एक होगा प्लाज्मोगैमी। प्लाज्मोगैमी में आपके दो जो fungi होंगे उनके हाइफे आपस में साइटोप्लाज्म को फ्यूज करेंगे, आप कहोगे प्लाज्मोगैमी। अब वहां पे साइटोप्लाज्म फ्यूज हो गया है, उस सेल के पास दो केंद्रक हैं, वो दोनों केंद्रक आपस में फ्यूज करेंगे, उसको आप कहोगे कैरियोगैमी। क्या कहोगे आप उसको? कैरियोगैमी। लो जलपरा निकल गया भैया मेरा ये। Good evening, good evening. Okay, उसके बाद कैरियोगैमी हो गई। अब आपका मैंने कहा यहाँ पे ये दो थे, ये दो थे, एन प्लस एन यहाँ पे मिल गई ये, है ना, ये क्या हो गया आपका, ये हो गया एन प्लस एन। अब यहाँ पे ये n plus n two n हो गया, यानी कि ये दोनों केंद्रक भी आपस में मिल गए, ये टू एन हो गया। अब यहाँ पे होगा आपके थर्ड वाले में मियोसिस, और यहाँ से आपके चार अलग अलग एन वाले स्पोर बन जाएंगे, ठीक है। मियोसिस होगी और रिजल्ट कैसा होगा आपका, हैप्लोइड स्पोर का होगा। कैसे स्पोर हो जाएंगे आपके सेक्सुअल के बाद, हैप्लोइड हो जाएगा। जाइगोट कैसा बना था आपका, डिप्लोइड बना था, ठीक है, ध्यान रखेंगे सबके सब बच्चे ये, ठीक है। अगर मैं बात करूं आपके fungus की तो कैसे रिप्रोड्यूस करती है ये सेक्सुअली में, तो तब दो हैप्लोइड हाइफी आपस में मिलते हैं और क्या बनाते हैं वो आपके भाई, क्या बनाता है आप आपस में फ्यूज करते हैं। In some fungi the fusion of two haploid cell, यानी कि कुछ आपकी फ्यूज करके डिप्लॉइड सेल बना लेती है जिसको आप टू एन की स्टेज बोलते हो, ठीक है। बाकी जो दूसरी है वो बीच में एक मध्य में एक ऐसे वाली स्टेज होती है कि ये कैसी, इधर टू एन होता है, कुछ ऐसी स्टेज बना लेती है, ठीक है। उसको आप कह देते हो डाइकैरियन। क्या कह देते हो? डाइकैरियन। किसको कहोगे डाइकैरियन भाई? इस कंडीशन को कि यहाँ पे दो न्यूक्लियस हैं एन प्लस एन, ये कहा डाइकैरियन, और तब फ्यूज करके ये ऐसा टू एन हो जाएगा तो उसको कहोगे डाइकैरियोफेज। क्या कहोगे? डाइकैरियोफेज। बाद में ये पेरेंटल आपकी जो न्यूक्लियाई होएगी वो फ्यूज कर जाएगी और क्या हो जाएंगे आपके, डिप्लॉइड बना लेंगे, ठीक है। फ्रूटिंग बॉडीज जो है आपकी होती है यहाँ पे, ठीक है, वो रिडक्शनल डिवीजन यानी कि मियोसिस से कैसी हो जाएंगी आपकी, हैप्लोइड स्पोर्स में हो जाएंगी, ठीक है भाई। ये आपका यहाँ पे लिखा हुआ था। अरे अरे जूम कहाँ से करूँ बेटा, कितना तो दिख रहा है, और कितना देखोगे? देखो फोन मेरे पास भी है, मेरे को तो सही दिख रहा है, स्क्रीन घुमा लो फोन की, सही दिख जाएगा, है ना। एनसीईआरटी बुक तो होगी ना, एनसीईआरटी बुक होगी, है ना, बुक में देख लो बेटा थोड़ा बहुत तो। चलो आगे मैंने क्या कहा था कि भाई मॉर्फोलॉजी पर आपके माइसीलियम की जो मॉर्फोलॉजी है वो आपका स्पोर कैसे बने हैं, फ्रूटिंग बॉडी कैसी है, इसके बेसिस पे आगे चार आपकी डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस है fungi की। तो पहली क्लास की बात कर लेते हैं। पहली क्लास कौन सी है? पहली है फाइकोमाइसिटीज। फाइकोमाइसिटीज की अगर बात करूं तो ये आपके पानी में रहती है, जलीय होती है, गली सड़ी वस्तुओं पर ये होती है, नमी तथा सीलन भरे स्थानों पर ये होती है।
ठीक है। पौधों पर अविकल्पी परजीवी के रूप में ये पाई जाती है। अविकल्पी का मतलब क्या होता है आपका? अविकल्पी यानी कि सिर्फ और सिर्फ इन पे ही होगी, किसी और पे डिपेंड नहीं करती। एक आपकी होती है फैकल्टेटिव, एक आपकी ऑब्लिगेटरी, है ना। फैकल्टेटिव यानी उसी पे मेन रहेगी, ऑब्लिगेट वाली कैसी होती है, अगर वो नहीं मिला तो दूसरे पर रह लेंगे, तो ये आपका सिर्फ और सिर्फ इस पे ही रहेंगी, ठीक है। अगर बात करूं मैं आपके कवक जाल की, तो होती है आपकी अपटीय तथा बहुकेंद्रित, क्योंकि आपकी हाइफी कुछ ऐसी होती हैं, आपके तंतु कुछ ऐसे होते हैं, ठीक है। अगर ये है तो आपका वहां पे वो पटीय है, अगर ये नहीं है, मान लो वो ऐसा ना हो के सिर्फ और सिर्फ ऐसी है, तो उसको हम क्या कहेंगे, अपटीय। यानी इसके अंदर फिर बहुत सारे न्यूक्लियस होंगे, जो आपको कोई टिक थी ना, जो सुकेंद्रिक वाली चीज थी, वो यहाँ होगी, ठीक है। कैसी होंगी ये आपकी, अपटीय होंगी और बहुकेंद्रिक होंगी। अलैंगिक जनन कैसे होता है आपका, बीजाणु और अचल बीजाणु से होता है, ठीक है। बीजाणुधानी कैसे किधर से होती है आपकी, अंतरजातीय उत्पन्न होती है। साथ में जो दो युग्मक मिलते हैं वो क्या बनाते हैं, युग्माणु बनाते हैं, ठीक है। इधर से प्रश्न इतना नहीं आएगा, मैं बता रही हूँ, इधर से प्रश्न इतना नहीं आएगा कि भाई ये क्या बनाती हैं क्या नहीं बताती हैं, इतना इधर से नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद अगर बात करूं मैं आपकी किसकी, युग्मकों की आकारिकी की, तो आपके कैसे कैसे बनते हैं भाई, पहले तो समयुग्मकता होती है, समान होंगे दोनों युग्मक, या फिर अलग भी हो सकती है, जिसको आप कहोगे असम युग्मकी तथा विषम युग्मकी। और असम, विषम और सम के बारे में मैं आपको कल बता चुकी हूँ, तो मुझे नहीं लगता मुझे दोबारा बताने पड़ेंगे। इसका एग्जाम्पल है म्यूकर, राइजोपस, जो रोटी के कवक पहले बता चुके हैं, एल्ब्यूगो। देखो जिसको ये लगता है ना कि भाई इंट्रो में मैडम ने बताया था कि सरसों के ऊपर एल्ब्यूगो होती है, तो वो NCERT में गिवन नहीं तो पेपर में नहीं आएगा, है है ये लिखा एल्ब्यूगो। और जिसको ये लगता है कि मैडम ने म्यूकर नहीं बताया कि रोटी के ऊपर कौन सी होती है, वो भी नहीं बताई, तो वो भी है, वो आपकी कौन सी है, म्यूकर राइजोपस। कौन सी है, म्यूकर राइजोपस। ये बनाते हैं प्रश्न, यहां से बनेंगे प्रश्न, इनके बारे में पूछा जाएगा कि सरसों के ऊपर कौन सी परजीवी होती है, एल्ब्यूगो। रोटी के ऊपर कौन सी होती है, म्यूकर। यहां से प्रश्न बनेंगे, यहाँ पे, इधर से नहीं बनेंगे। अगर आपको लग रहा है ना कि यहाँ पे ये पूछेगा युग्मक कैसा बना, फाइकोमाइसिटीज की बात कर रही हूं मैं यहाँ पे, पहले वाले पोर्शन से आएंगे नाम पे, मेनली fungi के बारे में, कौन से किस हैबिटेट पे रहती है, क्या कहेंगे, उसके ऊपर उग रही है तो उसको क्या कहेंगे, ऐसी चीजें आएंगी, बता रही हूं मैं। अगला प्रश्न है, आ हाँ प्रश्न कह रही हूँ इंग्लिश वालों के लिए है कि फाइकोमाइसिटीज आपकी कैसी होती है, एक्वेटिक होती है भाई, आपकी डिकेड वुड पे मिलती है, मॉइस्ट डैम्प प्लेसेस पे ये मिलती है। ओब्लिगेट पैरासाइट आपकी ये होती है कि एक नहीं मिला तो दूसरे पे रह लेंगे, वैसे वाली। एसेप्टेट होती हैं, ठीक है, साथ में कोयोन्टिक कोयोनोसिस्टिक आपकी ये होती हैं। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसका जूस्पोर से होता है, ठीक है, साथ में एप्लानोस्पोर से भी आपका होता है। अगर आपके जूस्पोर की बात करूं तो ये मूव करते हैं, एप्लानोस्पोर आपके मूव नहीं करते हैं।
अगर बात मैं करूं आपके स्पोर्स की, जो स्पोरेंजियम में बनते हैं, कहाँ बनते हैं? स्पोरेंजियम में बनते हैं, बीजाणुधानी में आपके बनते हैं। उसके बाद जाइगोस्पोर जो आपके बनते हैं दो गैमीट से, वो आपके तीन तरीके के हो सकते हैं, या तो वो आइसोगैमस होंगे, या तो आपके अनाइसोगैमस होंगे, या फिर आपके ऊगैमस होंगे। कॉमन एग्जाम्पल कौन से कौन से हैं? म्यूकर, राइजोपस और आपका अल्ब्यूगो। म्यूकर आपका रोटी के ऊपर पाया जाता है, ठीक है, और दूसरा एल्ब्यूगो आपका कहाँ पाया जाता है भाई? मस्टर्ड की पत्तियों पर। इंपॉर्टेंट है, क्लियर है, सबको क्लियर रहना चाहिए, ठीक है, ये जरूरी है। उसके बाद आपका दूसरा टाइप आता है एस्कोमाइसिटीज का। एस्कोमाइसिटीज आपकी थैली फंजाई भी उनको कहा जाता है, क्योंकि थैलीनुमा वो आपकी होती है, ठीक है, ये विरले में पाई जाने वाली होती हैं। इसके अंदर आपकी एक कोशिकीय ईस्ट इंक्लूड होती है, जिसको आप सैक्रोमाइसिस के नाम से भी जानते हैं। साथ में बहुकोशिकीय पेंसिलियम भी इसी के अंदर होती है। ये डिपेंड किसके ऊपर करती है? मृत जीवी, अपघटक, परजीवी तथा शमल रागी। इसके बारे में प्रश्न पूछा जाता है शमल रागी के बारे में। शमल रागी किसके ऊपर होती है अभी डिपेंड आपकी पशु विशिष्ट पर उगने वाली, लिखा हुआ है ना यहाँ पे, पेपर में लास्ट टाइम आया हुआ था ना कि इंग्लिश में बोले तो इंग्लिश में बोले तो कोफ्रोफिलस और हिंदी में बोले तो शमल रागी कौन सी होती है, किस पे डिपेंड करती है? आया हुआ था ना प्रश्न, यहीं से आया हुआ था, ठीक है। हेलो R P S C aspirant, तो आपकी कैसी हो जाएगी भाई? ये शमल रागी हो जाएंगी जो आपकी पशु विशिष्टता पे यानी आपके गोबर के ऊपर जो उगेंगी। साथ में जाल शाखित होती है, जाल शाखित यानी कि ऐसे वाली होंगी, बीच में यहाँ पे पट्ट होंगे, ठीक है। साथ में जाल शाखित होंगी और कैसी होगी? पट्टियां होगी। अलैंगिक बीजाणु जो है आपके कौन से वाले होंगे? यहाँ पे कोनिडिया होते हैं, ठीक है। कवक जाल में <clears throat> जो आपका विशिष्ट कवक जाल होगा उसको हम क्या कहेंगे? कोनिडियोडिमधर कहेंगे, कोनिडियम कोनिडियम धीर कोनिडियम धर, ठीक है। आगे आगे बृहजात रूप से उत्पन्न होते, चलो ठीक है ये छोड़ो, इधर ये जरूरी नहीं है। उसके बाद कोनिडिया जो है अंकुरित होकर क्या बनाते हैं? कवक जाल बनाते हैं। लैंगिक बीजाणु की अगर बात करूं तो कैसे बीजाणु बनते हैं? एस्कोमाइसिटीज है तो आपके एस्कस बीज बनेंगे, एस्कोमाइसिटीज है तो कैसे बीजाणु बनेंगे भाई? एस्कस बनेंगे। आपके जो बीजाणु होते हैं ये कैसे होते हैं? थैलिसम होते हैं, ठीक है, अंतर्जातीय रूप से उत्पन्न होते हैं। साथ में ये आपके एक वचन को इसका क्या कहते हैं? देखो इधर आपको ये एस्कस बोला हुआ है, अगर आपको इसको एक बोलते हो ना कि एक सिंगल को, सिंगल को आप क्या कहोगे यहाँ पे? एस आई कहोगे। क्या कहोगे? एस आई कहोगे, ठीक है। चलो उसके बाद अगर मैं बात करूं आपकी जहां पे लगती है इसकी फ्रूटिंग बॉडीज, मान लो ये आपकी ऐसे है, यहाँ पे कुछ लगा हुआ है, ये वैसे कोई है नहीं ऐसा, अगर ये है ना, ये जिसपे लगा हुआ है, इस वाले पोर्शन को हम एक चीज कहते हैं, इसको हम कहते हैं एस्कोकोर्प। क्या कहेंगे? एस्कोकोर्प कहेंगे। इसके उदाहरण इंपॉर्टेंट है, याद कर लो। क्या क्या है भाई इसके एग्जाम्पल देखो, एस्पेर्जिलस, क्लेविसेप तथा न्यूरोस्पोरा एग्जाम्पल है। ध्यान दिया आपने एक चीज का, यहाँ पे ध्यान दिया कि ये ये है ना। अब इसके बारे में खास चीज भी लिखी हुई है, क्या लिखी हुई है कि न्यूरोस्पोरा का उपयोग जैव रासायनिक तथा आनुवांशिक प्रयोगों में बहुत किया जाता है, बहुत यूज किया जाता है, प्रयोगों में बहुत यूज किया जाता है। लिखा नहीं हुआ यहाँ पे, ध्यान दिया, समझ आई पेपर के बारे में कहां से उत्तर बनेंगे। फिर कहोगे अरे fungi तो थी ही नहीं, ये तो था ही नहीं, हमको तो मिला ही नहीं, मिलेगा कैसे, यहाँ लिखे हुए हैं बेटा, लोग ने ध्यान नहीं दिया, अब दे लो। चलो आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। क्या है भाई, कौन सा ये भाई, न्यूरोस्पोरा, जिसको कहा इस्तेमाल किया जाता है जैव रासायनिक तथा अनुवांशिक प्रयोग में, ठीक है। इसी वजह से इस न्यूरोस्पोरा को क्या कहा जाता है, ड्रो, ड्रोसोफिला कहा जाता है, पादप जगत का ड्रोसोफिला कहा जाता है, ठीक है। इसी जगत में आने वाली मोरियल और तथा ट्रोफल, इसके बारे में प्रश्न पूछा था ना, मोरियल ट्रोफल क्या है, खाने योग्य fungi है, आप इसको खा सकते हैं, ये सुस्वाद भोजन समझा जाता है। चलो इंग्लिश मीडियम पे आ जाते हैं। एस्कोमाइसिटीज, जिनको आप क्या कहते हैं, थैलेनुमा यानी कि सैक fungi कहते हैं, ठीक है। आपका यहाँ पे अपवाद है जो ईस्ट है, आपका पेंसिलियम है, दोनों इसी के अंदर इंक्लूड होती हैं। कैसी होती है आपकी, सेप्रोफिटिक होती है, डीकम्पोजर होती है, कोफ कोप्रो कोफ्रोफिलस आपकी होती है, डंग पे आपकी ग्रो करती है, ध्यान रखना, ठीक है। माइसीलियम की अगर बात करूँ तो आपकी कैसी होती है, ब्रांच्ड होती है और सेप्टेट होती है। अगर असेक्सुअल की बात करूँ तो असेक्सुअल में क्या बनाती है, कोनिडिया। क्या बनाती है आपकी, कोनिडिया बनाती हैं। और जो आपकी कोनिडिया को बनाते हैं उनको कहते हैं कोनिडियोफोर। क्या कहते हैं, कोनिडियोफोर कहते हैं। कोनिडियो से आपका क्या जर्मिनेट होता है कि या प्रोड्यूस होता है भाई, माइसीलियम प्रोड्यूस होता है। अगर सेक्सुअल स्पोर की बात करूँ तो सेक्सुअल स्पोर आपके होते हैं एस्कोस्पोर। क्या होते हैं, एस्कोस्पोर होते हैं। और इस एस्कोस्पोर में सिंगल को हम क्या कहते हैं, एस्काई कहते हैं। क्या कहते हैं, एस्काई। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि एस्काई क्या है तो आप कहोगे कि एस्कोमाइसिटीज का एक स्पोर, एक स्पोर। वाह डुगू, ये आपका NCERT है भाई, ताकि आपके लैब असिस्टेंट का हर क्वेश्चन आप लग, लगा दें, ठीक है। चलो उसके बाद जो आपकी एस्काई है वो फ्रूटिंग बॉडीज पर होती है, आपको पता है, जिसको आप क्या कहोगे, एस्कोकार्पस। असेक्सुअल में भी कहा था आपने, यहाँ पे भी कहोगे, ठीक है। कुछ एग्जाम्पल है इसके, जैसे कि एस्परगिलस, क्लेविक्लेप्स आपका न्यूरोस्पोरा। न्यूरोस्पोरा का कहाँ यूज किया जाता है भाई, आपका बायोकेमिकल और जेनेटिक वर्क में, ठीक है। कुछ आपके खाने लायक भी होती है, जैसे कि मोरल और आपकी ट्रफल, जैसे कि मोरल और आपकी ट्रफल। बेटा बात ऐसी है, RPSC एस्पिरेंट पढ़ा fungi रही हूँ, fungi fungi के बारे में पूछना है तो पूछो, अदरवाइज इधर उधर के क्वेश्चंस, तब इधर उधर का वो टॉपिक आए तब पूछ लेना, ठीक है। इधर भी आएंगे, इस टॉपिक पे भी आएंगे, ठीक है।
नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ बायो की है भैया, ओनली फॉर बायो, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे तीसरा टाइप आपका आता है बेसिडियोमाइसिटीज का। अगर बेसिडियोमाइसिटीज की बात करूं तो बेसिडियोमाइसिटीज में आपके मशरूम आ जाते हैं, ब्रैक fungi आ जाती है, पफ बॉल आ जाती हैं, ठीक है। ये कहाँ कहाँ उगती हैं भाई? आपकी मिट्टी में, लट्ठे पर, वृक्ष के ठूंठों पर उगती हुई आपको मिलती हैं। परजीवी ये आपकी होती हैं, ठीक है। ये छोड़ो, ये ये इंपॉर्टेंट है आपके। अगर बात की जाए कंड यानी कि स्मट और कीट की, ये कहाँ उगती है? आपकी परजीवी होती है, सजीव पौधों पर उगती है। कहाँ उगती है? सजीव पौधों पर उगती है। कवक जा, कवक जालिन का शाखित होता है और पट्टीय होता है। इसमें अलैंगिक बीजाणु नहीं होते हैं। इसमें क्या नहीं होता है? असेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है, मेन बात। लेकिन कायिकीय जनन खंडन विधि द्वारा बहुत सामान्य हो जाता है, मतलब कि इसके अंदर अलैंगिक नहीं होगा, कायिकीय होगा और आपका लैंगिक होगा। लैंगिक अंग नहीं, इसमें लैंगिक अंग नहीं होते हैं, लेकिन इसमें प्लाज्मोगैमी विभिन्न स्ट्रेनों वाली दो कायिकीय कोशिकाओं को जीन प्रारूप के संलयन में होती है। इसने कहा है कि ऑर्गन्स नहीं है, ऑर्गन्स नहीं है, परंतु फिर भी असेक्सुअल सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, आपका लैंगिक प्रजनन होता है। कैसे? एक स्ट्रेन दूसरी स्ट्रेन से मिल जाएगी, गैमेट्स नहीं मिल रहे यहाँ पे, स्ट्रेन मिल रही है, हाइफी मिल रही है। पहले आपके गैमेट्स मिल रहे थे, यहाँ पे आपकी हाइफी मिल जाएंगी, तंतु मिल जाएंगे, दो तंतु आपस में मिलेंगे तो आपका क्या हो जाएगा वहां पे? सेक्सुअल हो जाएगा, लैंगिक हो जाएगा, ठीक है। इस चीज का आप सभी ध्यान करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा है कि भाई बेसिडियम में, बेसिडियम के जो केंद्रक होता है कैरियोगैमी होता है और साथ में क्या होता है आपका मियोसिस भी होता है, जिसकी वजह से चार बेसिडियम बीजाणु बनते हैं। सीधी सी बात, अगर एक जगह मियोसिस हो रहा है तो वो चार को ही जन्म देगा, ठीक है, जिसे आप क्या कहते हैं? बेसिडियोकार्प भी कहते हैं। कुछ सामान्य उदाहरण है जैसे कि अगैरिकस जिसको आप मशरूम कहते हैं, ओस्टिलेगो जिसको आप कंठ कहते हो, साथ में आपका पक्सीनिया जो कि आपका कीट fungus है। पक्सीनिया आपका इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है इसके बारे में कि आपका जो गेहूं के ऊपर काला रस्ट हो जाता है ना, ब्लैक रस्ट हो जाता है, काला जंग, वो किसकी वजह से लगता है? पक्सीनिया की वजह से लगता है। वो किसकी वजह से लगता है? पक्सीनिया की वजह से लगता है। फिर आपका आ जाता है भाई इंग्लिश वालों आपके लिए कि बेसिडियोस्पोर आपके क्या बनाते हैं? बेसिडियोमाइसिटीज बनाते हैं, जैसे कि आपका मशरूम हो गया, ब्रैकेट fungi हो गया, पफ बॉल हो गया। और उगते कहाँ पे हैं भाई? ये ग्रो होते हैं आपके सोयल पे, लोग्स पे, ट्री स्टंप। लोग्स यानी कि गीले वाले जो होते हैं ना कि प्लांट को काट के ऐसे रख देते हैं, गीला सा उनका स्टेम होता है, तना होता है मोटा मोटा सा ना, ओके। उसके बाद आपके ये कहाँ रहते हैं? लिविंग प्लांट बॉडी पे भी रहते हैं, जैसे कि आपके रस्ट और स्मट। देख लो यहाँ पे लिखा हुआ है पैरासाइट, एग्जाम्पल किस चीज का? रस्ट और स्मट का। माइसीलियम ब्रांच्ड होती है, सेप्टेट होती है।
असेक्सुअल स्पोर इनके अंदर नहीं होते हैं, ध्यान देने योग्य बात, नहीं होते हैं, परंतु इनके अंदर वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है फ्रेगमेंटेशन से, but common vegetative reproduction by fragmentation. अगर सेक्स ऑर्गन्स की बात करूं तो नहीं होता है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि सेक्स ऑर्गन्स, देखो यह आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि सेक्स ऑर्गन नहीं होते फिर भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, कौन सी fungi? बेसिडियोमाइसिटीज। तो ध्यान देंगे इस चीज पे। सेक्स ऑर्गन्स नहीं होते परंतु प्लाज्मोगैमी होती है, जिससे आपका दो वेजिटेटिव या फिर आप कहोगे सोमैटिक डिफरेंट स्ट्रेन के जो होंगे, सोमैटिक डिफरेंट स्ट्रेन के जो हाइफी होंगे वो मिलेंगे और आपका क्या बना देंगे, वो डाइकैरियोटिक बना देंगे, जिसकी वजह से आपके बेसिडियम का जन्म होगा। और बेसिडियम में क्या होता है, आपका मियोसिस होगा, और उस मियोसिस से आपके क्या बन जाएंगे, चार बेसिडियोस्पोर हो जाएंगे। अगर वहां पे एक बेसिडियम से चार स्पोर बन रहे हैं वो मियोसिस से, तो आप उसको लैंगिक प्रजनन कहेंगे, ठीक है। Okay, good evening Naveen, good evening, a very good evening. चलो उसके आगे अगर मैं बात करूं बेसिडियोस्पोर की, तो बेसिडियोस्पोर आपके एक्सोजीनियस होते हैं। एक्सोजीनियस का मतलब क्या होता है बेसिडियम का, भाई आप सभी भी जान ले हिंदी वाले, जिसका यहाँ पे लिखा हुआ था आ, कहाँ कहाँ भृत जात्रीय उत्पन्न। भृत जात्रीय आपका यानी कि ये होता है कि ये मान लो यहाँ पे प्लांट आपका ये है, यहाँ पे ये उग रहे हैं ना, ये ये बेसिडियम उग रहे हैं, पर यहाँ पे कोई कवरिंग नहीं है, इसकी कोई कवरिंग नहीं होगी, ओपन होगा, ठीक, और बाहर की तरफ होगा। एग्जाम्पल था क्या आपका अगेरिकस, यूस्टेल्जिया, पक्सीनिया, जिसको आपने रस्ट fungus भी कहा। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना ब्रैकेट में रस्ट fungus, यहाँ पे लिखा हुआ है कीट fungus यानी कि रस्ट fungus, ठीक है। उसके बाद आपका यहाँ से तो एक सौ दस परसेंट गारंटी है मेरी कि आपकी पूछा ही पूछा जाता है fungi में। एक तो ये पूछा जाता है, पता नहीं क्यों रिपीट मोड पे, सौ में से निन्यानवे प्रतिशत चांस होता है कि आपके एग्जाम्पल और यहां से पूछा जाए, ठीक है। एक प्रतिशत होता है इधर उधर से कुछ पूछ लिया जाए। एग्जाम्पल किसको क्या कहते हैं, कौन सा किसकी वजह से बीमारी कर रहा है, पक्सीनिया को क्या कहते हैं अगर वो रोग कर रहा है, ये सब आपके पूछे जाएंगे, याद रखना, ठीक है। अगर ड्यूट्रोमाइसिटीज की बात करूं तो ड्यूट्रोमाइसिटीज को क्या कहा जाता है, अपूर्ण कवक भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि यार इनके अंदर लैंगिक प्रावस्था नहीं होती है, लैंगिक जनन नहीं होता है। क्यों भाई? इनके अंदर क्या होता है, केवल अलैंगिक तथा अकायिक प्रवस्था ही ज्ञात हो पाई है, यानी कि क्या नहीं हो पाई है यहाँ पे, आपकी लैंगिक वाली नहीं हुई है, इसीलिए हमने उसको क्या कह दिया, अपूर्ण कवक कह दिया, ठीक है। इस fungi की लैंगिक प्रवस्था की खोज हो जाती है तब हम उसे उचित वर्ग में रख देते हैं। मान लो कोई ऐसी fungi है जिसको हमने क्या कहा, ड्यूट्रोमाइसिटीज कहा, ठीक है। बाद में पता चला ओहो सेक्सुअल भी कर रही थी ये तो, है ना, लैंगिक जनन भी था, तो हम उसको क्या करते हैं, उसका ग्रुप ही चेंज कर देते हैं, वर्ग ही चेंज कर देते हैं।
ठीक है, यह भी संभावित है कि भाई अलैंगिक तथा कायिकीय प्रावस्था को एक ही नाम दे दिया गया हो, जिसे कहा कि हमने भाई ड्यूटेरोमाइसिटीज। ठीक है, उसके बाद क्या कहा है भाई इसने कि लैंगिक प्रावस्था को दूसरे वर्ग में बात, अरे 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 क्या हो गया ये एकदम से भाई, मैं कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाती हूँ भाई, मैं बायो ही पढ़ाती हूँ आपको, जाट माफिया जी, लोकेश जी। और कैसे हैं आप? हाँ भाई बुलवा दिया मेरे को एकदम से, बोतल गिर गई और एकदम से मैं भूल गई मैं कहाँ थी। ओके, मैं यहाँ थी कि लैंगिक प्रावस्था को दूसरे वर्ग में, ठीक है, यानी अगर मान लो लैंगिक मिल जाती है तो दूसरे ग्रुप में हम उसको भेज देते हैं कि भाई तू लैंगिक है, तू ट्रू वाली है, हम अपूर्ण है, हम इम्परफेक्ट हैं, आप परफेक्ट हैं, आप जाओ यहाँ से। ठीक है, उसके बाद फिर है कि एक बार ड्यूटेरोमाइसिटीज के सदस्य की उचित प्रावस्था का पता चल जाए तो एस्कोमाइसिटीज बेसिक, हाँ वही मैंने बोला है, वही मैंने बोला है। उसके बाद नहीं कहते केवल अलैंगिक बीजाणु जिन्हें कोनिडिया कहते हैं, इन्हीं से ये जनन करते हैं। किससे? कोनिडिया से, सिर्फ और सिर्फ कोनिडिया से। ठीक है, ये होती कैसी है आपकी? जाल पट्टी होती है, शाखित होती है। कुछ सदस्य इसके मृतजीवी होते हैं और परजीवी होते हैं। अधिकांश कैसे होते हैं भाई? इसके अपशिष्ट पदार्थों का अपघटन करते हैं। ठीक है, खनिज के चक्रण में ये सहायता करते हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल क्या है? ऑल्टरनेरिया, कोलिट्राइकम और आपका ट्राइकोडर्मा। अगर मैं आपके ट्राई कोली ये इसकी कोलिट्राइकम की बात करूँ तो ये आपके गन्ने में मिलता है। किसमें मिलता है? गन्ने में मिलता है। चलो इंग्लिश वाले आ जाओ यार, इतना बोल लिया मैं, कम से कम पानी तो ले लूं एक घूंट, है ना। प्रश्न यहां से बनता है हंड्रेड एंड टेन परसेंट कह रही हूँ, यहां से बनता है। ये पूछा जाता है कि imperfect fungi क्यों कहा जाता है ड्यूटेरोमाइसिटीज को, या फिर इम्परफेक्ट माइसिटीज किसको कहा जाता है? आप कहोगे ड्यूटेरोमाइसिटीज को। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनके अंदर सिर्फ और सिर्फ असेक्सुअल और वेजिटेटिव फेज होता है, इनके अंदर सेक्सुअल फॉर्म जो है अभी तक डिस्कवर नहीं हुई है। ठीक है, जैसे ही इनकी सेक्सुअल फॉर्म डिस्कवर हो जाती है हम उसको किसमें, दूसरी कैटेगरी में हम रख देते हैं। यहां तक यही लिखा गया है, पूरे यहां तक। ठीक है, उसके बाद लिखा है कि जो ड्यूटेरोमाइसिटीज हैं वो सिर्फ और सिर्फ असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करती हैं, जिसको आप क्या कहते हैं, कैसे स्पोर बनाएंगे वो कोनिडिया वाले, क्या कहोगे उसको आप? कोनिडिया। माइसीलियम सेप्टेट होता है, ब्रांच्ड होता है, कुछ मेंबर इसके सेप्रोफिटिक होते हैं, कुछ पैरासिटिक होते हैं। ठीक है, आपके बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जो आपके डिकम्पोज करते हैं किसको? लीटर को, कूड़े कचरे को। लीटर का मतलब होता है कूड़ा कचरा, ये कोई प्रेम पत्र नहीं है। ठीक है, उसके बाद आपके मिनरल साइकिलिंग में भी ये आपकी हेल्प करती है। एग्जाम्पल की बात अगर मैं कहूं तो एग्जाम्पल है आपका ऑल्टरनेरिया, कॉलीट्राइकम और आपका ट्राइकोडर्मा।
ट्राइकोडर्मा। उम्मीद करती हूँ उम्मीद करती हूँ आपसे कि आपको पता चल गया होगा प्रश्न कहाँ से बनेंगे। एक यहाँ पे imperfect fungi क्यों कहा गया, अपूर्ण कवक कहाँ क्यों कहा गया और किसको कहा गया, जरूरी है जान लेना कि ड्यूट्रोमाइसिटीज को कहा गया क्योंकि उसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है, इसलिए अलैंगिक जनन होता है, कायिकीय होता है परंतु लैंगिक नहीं होता। ये दूसरी बात, आपकी मैंने fungi के चार टाइप कराए, उसमें पहले और दूसरे के अंदर है ना ऐसे न्यूरोस्पोर आप सुन रहे थे, है ना, किससे कौन सी डिजीज हो रही है वो पढ़ रहे थे एग्जाम्पल में, वो सभी चीजें आप सभी रट लेंगे। ईस्ट के बारे में रट लेंगे, अपवाद है, क्यों अपवाद है ये आप पढ़ लेंगे। पेनिसिलियम से आपसे क्या निकाला, एंटीबायोटिक, उसके बारे में आप रट लेंगे, ठीक है। इन सब चीजों को आप अच्छे से, मैं तो कहूंगी रट लो, क्योंकि पढ़ तो आप रहे नहीं, है ना, समझ आप लोग रहे नहीं, तो एक काम तो करना पड़ेगा बेटा, एक काम तो करना पड़ेगा। वैसे जो है, हाँ हाँ रेड रोट हो जाए, मैंने वही तो बताया था, साथ में अंदर लिखा हुआ है गन्ने का, ये देखो ये क्या लिखा हुआ है, कोलन ट्राइकम से क्या हो जाता है, गन्ने में लाल लाल हो जाता है आपका, वही लिखा हुआ है मैंने, ठीक है। तो सभी बच्चों को जो है इस चीज का ध्यान रखना है कि भाई आप जितना NCERT फॉलो करोगे उतना आपके लिए अच्छा है, सारे क्वेश्चन यहाँ से आपके लगेंगे, कहीं और से नहीं लगेंगे, ठीक है। बेफालतू की इधर उधर भागोगे, पढ़ोगे, NCERT पढ़ो भैया, थर्टी मिनट्स में टॉपिक खत्म। चलो आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, ये चलते हैं कि भाई आपका क्योंकि विजयी बैच आ चुका है, अगर आप थ्योरी बहुत अच्छे से समझ समझ के पढ़ना चाहते हैं तो आप इस चीज को ज्वाइन कर सकते हैं विजयी बैच को, जिसके अंदर हंड्रेड परसेंट गारंटी दी जाती है कि आपका सिलेक्शन भाई हम करवा देंगे अगर आप अच्छे से मन लगा के पढ़ेंगे तो। मन लगा के पढ़ना पड़ेगा, ऐसे नहीं, ठीक है। कहते कि भाई मैंने बैच ले लिया अब आपकी जिम्मेवारी है, मैं नहीं पढ़ रहा, ऐसे नहीं चलेगा, मन लगा के पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप कोड लेंगे, देखो जो यहाँ पे लिखा हुआ है हर कहीं ये लिखा हुआ है ना, अगर आप ये कोड इस्तेमाल करेंगे जो है मेरा Y four four three R, ये कोड इस्तेमाल करेंगे तो उसके ऊपर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाएगा। और मैं तो कहती हूँ जल्दी से ले लो, शीट लिमिटेड है, सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ शीट है, उसके बाद नहीं है। पाँच सौ में से I think बस ऐसे ही बच रही होंगी सौ ढाई सौ कुछ करके, है ना, बहुत कम बची हुई है, बहुत जल्दी ये जा रही है क्योंकि कितना वेट करे, अगर ली वेट करे अभी बच्चे, ठीक है। अगला है यही कि सेवनटीन परसेंट छूट है, तो जल्दी ले लो भैया। साथ ही वीडियो को क्या कर दोगे, लाइक कर दोगे, सबके सब कमेंट कर दोगे, शेयर कर दोगे, अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दोगे। तो अभी के लिए इतना ही। नेक्स्ट अब कल तो नहीं पढ़ेंगे, मंडे को पढ़ेंगे क्योंकि फ्राइडे है, कल आपकी मैराथन चलेंगी, तो फ्राइडे को फ्राइडे को नहीं होगी, सैटरडे को नहीं होगी, संडे को नहीं होगी, मंडे को हम ब्रायोफाइटा के बारे में पढ़ेंगे। तो अभी के लिए tata, bye bye and have nice day.